यही पंदरा सो की नोकरी करने वाला एक दिन तुझे देर सो का कफन पहनाएगा प्रलेनाथ आज से तो उल्टी गिंती गिनना शुरू कर दे जिस दिन में मुझे तेरे खिलाब एक भी सबुत मिलाना तुझे आएस्थी मौत मारूंगा कि तेरी पाप्रियात मागले साथ जनम तक किसी दूसरे शरी में गुसने के पहले काफ उठेगी अबे चप एक लवज भी आओके बुला तो फून के रख दूंगा तू मारेगा मुझे अब क्या सोच रहा है चला गोली अपनी मा का दूद प्याए तो चला गोली इस बदन को छूने के लिए शेर का कलेजा चाहिए तेरे जैसा बुस्दिल और नामद मुझे क्या गोली चलाएगा चला पुलीस अफसर पर गोली चलाने के जुर में मैं तुझे की रफ्सार करता हूँ प्रलन आज जरा भी हिले तो इसकी खोपड़ी कुल दूँगा अगले मेरा पाप तुझे छोड़ेगा नहीं आखिर तुमने वही किया जो हम नहीं चाहते थे आज तक एक बात मेरी समझ में नहीं आई आखिर आप चाहते क्या है कि एक के बाद एक की मोत होती रहे और हम चुप-चप देखते रहें पहले डॉक्टर गुप्टा की मौत हो गई फिर आली मारा गया आज इस प्रलनाग के पिल्ले ने मुझे पर गोली चलाई यह टेखिए अगर मैंने बुलेट प्रूप जाकेट नहीं पाई नी होती तो मरने वालों की लिस्क में मेरा भी नाम जूट जाता लेकिन इसने तुम पर गोली क्यों चलाई क्योंकि मैंने इसे मजबूर किया था इसके खिलाब सारे सबूत मैंने पहले ही कठा कर ले थे सवाल था उंगलियों के निशान का जो इस रिवालवर पर मौजूद है एक बात में दावे के साथ कह सकता हूं सर अनिता चोधिर का कातिल और राधा टं बहारा जाएंगे जो दुश्मन यहां बादा गया समझो उसकी अर्थी उठ गई हमारा यह हथ्यार आग उगलता है जो कुछ हमने पूछा अगर उसका जवाब तुन ने सच सच नहीं दिया तो यह हथ्यार तुम्हें जला डालेगा मगर आप चाते क्या है प्रलै नात गिर्णा स्वामी तुम्हारा बाप है और अब वही इस देश को खत्म करने की तैयारियां कर रहा है मेरे बाफ कर दो मुझे यारे दो ने ने मैं सब पताता हूं मेरे बापका अगला प्लाइन क्या है मुझे छोड़ दो मुझे मेरे बाप से कोई लिदा दर नहीं है मैं को खुझाता भी नहीं हूँ मेरे बाप का अगलप लाने के प्रॉफेसर खुराना को किनाप करना वाला है कि फ्रेंड्स मिसाइल की सबसे इंपोर्टन चीज है यह कि इसे मिसाइल फ्यूस कंडुक्टर कहते हैं कि जब तक यह मिसाइल में नहीं लगेगा मिसाइल टेक आफ नहीं कर सकता वह एक मुर्दे की तरह होगा कि पहले हमारे देश में मिसाइल फ्यूस कंडुक्टर बनाना इतना असान नहीं था जो कि अब हो गया है कौन हो तुम तवाल मत करो सिर्फ काम की बात सुलो प्रोफेसर वरना तुम्हारे सीकूरिटि गार्ट के साथ हिंदोस्तान का यह रिजर्ट सेंटर तुम सभी साइन्टिस्तों का कव्रस्तान बन जाएगा मैं किसी भी हालत में तुम्हारे साथ महीं चल सकता चाहिए अन्जाम कुछ भी हो ठीक है तो अंजाम देखो को यह इस देश के भविशे हैं इन्हें मत मारो प्लीज मैं तुम्हारे साथ चलने के लिए तैयार हूँ तुम अकेले नहें शीर्ज कंड़क्टर भी तुम्हारे साथ चाहेंगे कि यह बहुत कदर लगोंगे मुझे बजा लो डैड़ी जल्दी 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 प्रवैनाद वो रहा तुम्हारा कभूतर बेटा और उसके गले में है जला देने वाला बॉम कि उसका रिमोट कंड्रोल हमारे हाथ में है अगर तुमने कदम बें आगे बढ़ाया तो उसे जला कर राख कर दिया जाएगा काफी हो गया यह तवाशा बंद करो प्रलैनाथ हाँ डड़ी आप वो ही कर यह जो यह कहते है क्या चाहते हो तो क्या मजदार सवाल किया तुमने समझे नहीं प्रोफेसर खुराना को वापस करो और अपने इस कभूतर बेटे को यहां से लेकर रफू चक्कर हो जाओ हम सब कुछ जानते हैं प्रोफेसर उसकी गाड़ी में हमारा ट्रांस्मिटर लगाया जा चुका है वो जो कुछ भी कहेगा जो कुछ भी करेगा जहां कहीं भी जाएगा उसकी हर एक मुवम्मेंट की खबर हमें मिलती रहे हमारे ट्रांस्मिटर का सिगनल बता रहा है कि गिल्डा स्वामी का अड़्डा वो यह रहा यह से बाहर एक वीरान जगे पहारियों के बीच और बीच है कमांडोस रेडी फर आपरेशन तरंगा कर दो क्या वुट कर यह वुटो प्रुजब एके बाट। बाहुर बाहुर झाल आपने बहुदो से रहा है कि अपने भड़वों से कह दो कि हचार फेंगे जड़ा भी हरकत की तो चिथड़े उड़ा दूगा हाँ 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 हम तो समझे थे कि तुम जंग बाजो की तरह जंग लड़ोगे लेकिन तुम तो एक घटिया किसम के दवाड़े प्यादे निकले अधूरे में अध्यार डाल दिए प्रलायनात कभी कोई जंग अधूरी ने लड़ता प्रिकेडियर लेखना चाहते हो तो देखो देखाओ अगले अब हतियार नीचे डालने के बारी तुम्हारी है डाल दो हतियार प्रिकेडियर अधियार नीचे डाल दो हां शहां हां तो यही है मेरे पिताजी काथिल इसी दिया मेरे फिताजी का खूल किया यही है का निच माना रख टकाटिल और आश्ट्रम सब का कतल भी मेरे हाथों से होगा वागले तुमारी गर्मी को ठंडा करने का सामान भी मैं साथ लाया हूँ वो देखो कि खबरदार अपनी जगे से लेकी कोशिश की एक ही बटन दबाऊंगा सब को राक कर दूँगा अगर देखना चाओते हो तो यह देखो अगर देखा ब्रिगेडियर मेरी जंग की शुरुवाद और इसकी इंतिया होगी तुमारी बर्वादी और हिंदुस्तान का खात्मा हिंदुस्तान का खात्मा हिंदुस्तान का खात्मा तो सदियों से कोई नहीं कर सका वो तो एक खुआ भी रहा जो ना कभी पूरा हुआ था और ना कभी होगा सबस्क्राइब तो फिर हंदुस्तान में शेर भजे ही कितने हैं उन्हें तो हकूमत भीरा ये जाहसत नहीं देदी और ये तुम जैसे गेड़े की शकल को का गाकर नियासूна ? मेरी अवकात का पता तो तुम आज ही चलाईका-प्रिछी रियर School इन शेर के जबड़ों में कितने दात है कि अ कि नमस्कार शिवाजी राओ आगले आओ आओ हीड़े की आउलादा तेरी कमी थी या जब तक हमारे देश के इससे में तेरे जैसे मंद्री आएंगे ना हमारे देश का इसी तरह कल्लान होता रहेगा नमस्ते वाँ प्रणेना जी क्या खूब मिलाई है इन दो देश फक्तों की जोड़ी जो आज देश के नाम पर एक साथ शहीद हो जाएंगे कई शहीद होते आये हैं और कई शहीद होते रहेंगे अपनी धरती मां को बचाने के लिए लेकिन तुम जैसे लोग जो अपने आपको ही नहीं अपनी मां को भ गिद्द और चीले नोच नोच कर खा जाएंगे नोच नोच कर तो हमारे आदमी तुम्हें खाएंगे मैंने फैसला किया है आज 15 अगस्ट के दिन मैं इस देश को बरबात कर दूँगा आज ओ दिन हमारे और तुमारे सामने है वजा रोहन को आप सिर्फ 24 मिनिट बागी है और 25 मिनिट में क्या होगा वो तुम सब अपने आखों से देखना प्रलाए वन आउट रेडी फॉर तरगेट आज है वोहरा है आज है वजगा वजगा वी है लोहरा है करना कर दो करना कर में श facial प्रिगेडियर यह मेरी जंग की शुरुआद अब तुम सब के सामने यह मेरे तीनों मिसाइल्स इस्ट वेस्ट और नौर्थ कमांड को खतम करेंगे और हिंदुस्तान पर विदेशी हुकुमत का जंडा लाहर आएगा और इस देश की बरबादी तुम सब अपने आखों से देखोगे यह देखो खड़े हो बारूत के ढहर पर और पी रहे हो पाइप तुम्हारे जलवे में कोई कमी नहीं आई ब्रिगेडियर तुम दोनों में से कोई भी अपनी जगे से हिला तो दोनों कैबिन रिमोट कंट्रोल से उड़ा दूगा खबरदार हिलो में बून करख दूगा कि यह तो हमारे एक छोटे से पीने वाले पाइप का कवाल था अगर कहीं भूले से हमारे इस रुमाल को हाथ लगा बैठते तो जलकर राक हो जाते गेंडा स्वामी जलकर राक कौन होगा इस बात का पता तुम्हें अभी चल जाएगा प्रिगेडियर प्रलेव ओम अप्रिवफ। लग याल कि यह वह दूसरा दीसरा सब मिशाइल चालू कर दो पर लेनाज जी मैं पूरी कोशिश कर रहा हूं लेकिन पता नहीं क्यूं एक भी मिसाइल टेक आफ नहीं हो रहा इसका टेक आफ कर दो हमारा वो पाइप डाइनमाइट से भरा हुआ था हम जानते थे कि तुम कभी ना कभी हमारे हाँ से चीन कर उसे फेंक होगे उसी के धुएं के आज लेकर हमने तुम्हारे सम मिजाइल के क्यूज कंड़क्टर निकाल लिया है गेंडा स्वामी फ्यूज कंड़क्टर अब तुभारे मिजाइल में सिर्फ धुआ रह गया और कुछ भी नहीं बाकी बचे तुम गेंडा स्वामी उसे तो हम निपट लेंगे भून दालो इससे क्युद कर दो कर दो झाल झाल मैं श्वाजी राव बागले मराठा मरता या मारता है यहाद है मैंने तुझे एक दिन कहा था यही पंद्रासो की नोक्री करने वाला एक दिन तुझे देड़ सो का कफन पहनाएगा भाग रहे हो जानी प्रधान मंत्री का खौब देखने वाले मंत्री लिगेडियर का सलाम नहीं लोगे मुझे बादार और कहता है मुझे बूर आप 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 हुऊंए हुआ पार हसा इसा fox है जिशा हुआ अचितन अचितन! मुख ऑन लड़त! कि इस सनी हुआ हा सकू Adapt आुआ हा कि आुआ है इडिजू हा वय honoring